Hello Friends, कैसे हैं आप सब। आज हम बहुत ही टेस्टी मूंग की दाल के कबाब बनाएंगे। प्रोटीन से रिच इन कबाब को आप खाने के साथ या स्टार्टर के लिए कभी भी बना सकते हैं। इसे आप अपनी शाम की चाय के साथ भी बना सकते हैं। ये बहुत ही टेस्टी होते हैं, जो भी खाएगा वो आपकी तारीफ़ करेगा। तो चलिए शुरू करते हैं Recipe को। कबाब बनाने के लिए मैंने यहाँ एक कटोरी मूंग की छिलके वाली दाल और एक कटोरी मूंग की धुली हुई दाल ली है। आप चाहें तो इनमें से किसी एक दाल की भी बना सकते हैं। सबसे पहले हम दाल को अच्छी तरह वॉश करेंगे। मैंने दाल को यहाँ पर अच्छी तरह से पानी से कई बार वॉश कर लिया है। दाल को हम छः सात घंटे सोक होने के लिए रख देते हैं ताकि दाल अच्छी तरह से फूल जाए। देखिए दाल अच्छी तरह से फूल चुकी है। इसे ग्राइंड कर लेंगे। आपको इसे ग्राइंड करते समय पानी का यूज़ नहीं करना है। अगर दाल को आपने अच्छी तरह से सोक कर लिया है तो पीसने में कोई भी दिक्कत नहीं होगी। देखिए हमने दाल को पीस लिया है और इसे आपको इस तरह दरदरा सा ही पीसना है। इसे रख देते हैं। मैंने यहाँ आधा कटोरी मूंगफली के दाने लिए हैं। आपको इन दानों को रोस्ट करने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। इन्हें भी दरदरा पीस लेंगे। अब यहाँ पर मैंने दो प्याज, दस कली लहसुन, चार पाँच हरी मिर्च, हरा धनिया लिया है। पंद्रह बीस काजू लेंगे। इसकी चटनी बना लेंगे। इस चटनी को पिसी हुई दाल में मिक्स करेंगे। ग्राइंड की हुई मूंगफली भी डालेंगे। दाल के कबाब को और भी टेस्टी बनाने के लिए एक फिलिंग तैयार करेंगे। इसके लिए हाफ कप पुदीने के पत्तों को बारीक कट कर लेंगे। टू टीस्पून ग्रेटेड कोकोनट, पुदीने के पत्ते, छोटे पीसेस में कट किए हुए काजू, बारीक कट की हुई वन टीस्पून हरी मिर्च में आधा नींबू का रस, वन फोर टीस्पून नमक डालकर अच्छी तरह मिक्स करेंगे। पंद्रह मिनट हो चुके हैं, दाल को चेक करते हैं। इसमें वन टीस्पून या स्वाद अनुसार नमक, वन फोर टीस्पून हल्दी पाउडर, वन फोर टीस्पून भुने जीरे का powder, five teaspoon bread crumbs डालेंगे। अगर आपका बैटर थोड़ा सा ज़्यादा गीला हो गया हो तो आप ब्रेड क्रम्स की मात्रा को थोड़ा सा ज़्यादा कर सकते हैं। हाथों पर थोड़ा सा पानी लगाएं, दाल का थोड़ा सा पोर्शन लें, फिलिंग रखें और इसे कवर कर दें। इन्हें बना करके आप एक प्लेट में रखते जाएं। मैं आपको एक और बना करके दिखाती हूँ। दाल का थोड़ा पोर्शन लें, फिलिंग रखें और इसे कवर कर दें। ऑयल को भी मैंने गर्म कर लिया है। मीडियम हॉट ऑयल में इन्हें शैलो फ्राई करेंगे। फ्रेंड्स, ये कबाब बहुत ही टेस्टी लगते हैं। अंदर इसकी फिलिंग ये तो और भी इसके टेस्ट को बढ़ा देती है। अगर आपको ये Recipe ज़रा भी पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। इन दाल के कबाब को आप धनिया पुदीने की चटनी, प्याज के साथ सर्व कर सकते हैं। आपको ये Recipe कैसी लगी और आप इन कबाब को कब बना रहे हैं मुझे कमेंट ज़रूर करिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye and take care.